मेरे uttarpradesh lok geet चैनल से जुड़ी हुई पार्ट वन की कहानी सुनिए और पार्ट टू का कहानी भी दोस्तों आएगा, बहुत जल्द आएगा। आप लोग सुनिए कि चैनल कैसे बनता है दोस्तों, तो कितना मेहनत होता है। जब भी चैनल हम बनाते हैं हम लोग, तो एक गांव की महिला के साथ क्या-क्या सलूक करते हैं लोग, कैसे कैसे पेश आते हैं, क्या-क्या बोली ताने सुनना पड़ता है। तो दोस्तों पार्ट वन से शुरू किए हैं तो पार्ट टू ज़रूर देखिएगा, लगातार मेरा ये video देखिएगा दोस्तों, तब समझ में आएगा कि एक गांव की महिला जब यूट्यूब पे आती हैं तो गांव वाले क्या-क्या कहते हैं दोस्तों, कुछ बाकी नहीं रह जाता। नमस्ते, प्रणाम, हर हर महादेव, जय श्री राम। दोस्तों मैं आप सबकी निशा आप सबका स्वागत करते हैं अपने चैनल में, अपने uttarpradesh lok geet चैनल में। तो दोस्तों आप सब कैसे हैं? स्वस्थ हैं, मस्त हैं, अच्छे से हैं। और दोस्तों शाम हो चली है और आप सब का दिन आज कैसे बीता और कैसे हैं अपने अपने घरों में, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, भूलिएगा मत। दोस्तों पिछले video में हमने आपको बताया था कि हमारा चैनल का नाम है दोस्तों लोकगीत, लेकिन लोकगीत हम क्यों नहीं डाल रहे हैं। आप बताए थे कि हम एक दिन आप लोग से बताएंगे कि लोकगीत हम क्यों नहीं डाल रहे हैं। तो दोस्तों बात ऐसी हुई ना कि जब मैं चैनल चालू की थी तो जो उषा भाभी हमारे साथ गा रही थी दोस्तों, उनको लेकर के मैं दवा को जा रही थी सुल्तानपुर। फर्स्ट बार यहीं से दोस्तों हमने चैनल मतलब चैनल चालू करने के लिए यहीं से सोचा था। उनको लेकर जा रहे थे हम दवा को। 16 अगस्त से लेकर के दोस्तों हमने अक्टूबर तक उनको साथ लेकर शहर में ले जा कर के उनकी दवा कराई थी। साथ मतलब जाते थे उनके सुल्तानपुर में, तो जाते थे दोस्तों। तो गाना ना वो थोड़ा ज़्यादा गाती थी, बहुत ज़्यादा दोस्तों गाना गाती थी। तो हमेशा मतलब यही कहती थी कि हम गाना गाएं ऐसा वैसा, मतलब यही सब बात हमेशा हमारी उनकी होती रहती थी। दोस्तों क्या बताएं हम video में क्या-क्या वो हमसे बातें करती थी। तो हमने कहा उनसे, भाभी आप एक काम करिए। बोली क्या? हम बोले भाभी आप इतना अच्छा अच्छा गाना गाती हैं, ऐसा क्यों नहीं करती आप कि यूट्यूब पे आकर के गाना गाइए ना, आपको दो पैसा मिलेगा अगर आप गाना गाएंगी तो। तो बोली ठीक ही कह रही हो, समझ के बताएंगे। तो दोस्तों सितंबर में बात हमारी उनकी हुई थी, मतलब सितंबर अक्टूबर। और दोस्तों अक्टूबर में हमारी इतनी तबीयत ख़राब हो गई थी ना, इतना तबीयत ख़राब हो गया था तो मतलब हम उषा भाभी को दवा लेकर के जाते थे सुल्तानपुर, लेकिन उनको दवा कराते कराते हम खुद ही बीमार पड़ गए थे दोस्तों। बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी दोस्तों। हमारा प्लेटलेट डाउन हो गया था, डेंगू बुखार हो गया था, साठ हज़ार हमारा प्लेटलेट हो गया था दोस्तों। क्या बताएं वो, वो कंडीशन ना।
एक गिलास हम पानी नहीं उठा पाते थे। अगर सोचते थे कि लाओ एक लोटा हम पानी लेकर पैदल चले जाएं तो दोस्तों हम जा नहीं पाते थे। यहाँ तक कि हमारा बाहर भीतर भी आना जाना मुश्किल हो गया था दोस्तों। इतना ज़्यादा हमें तकलीफ़ थी उस समय, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी। तो फिर दीपावली में तो दोस्तों हम बहुत ज़्यादा ही बीमार थे, बहुत ज़्यादा, पिछले साल 2023 में। तो दोस्तों ऐसे उनकी दवाई कराने हम ले जाते थे, फिर आती थी घर में बात भी करती थी। फिर करते कराते ऐसा चर्चे जब होने लगी तो वो भी सोची कि चलो ठीक है, जब हमारा तबीयत थोड़ा ठीक हो जाएगा तो फिर हम पूछ लेंगे अपने पति से, मतलब भैया से पूछ लेंगे, उसके बाद फिर बताएंगे आपको कि गाना गाएंगे कि नहीं गाएंगे। तो हमने कहा ठीक है भाभी, जब क्लियर कर लेना आप तो बताइएगा। तो दोस्तों करते कराते ऐसे अक्टूबर बीत गया, मतलब दीपावली बीत गई। तेईस तारीख को, तेईस अक्टूबर को धनतेरस थी। धनतेरस के दिन भी उषा भाभी आई थी, बोली निशा चलो दवाई को। लेकिन दोस्तों हम जाने के काबिल नहीं थे, इतना तबीयत हमारी ख़राब थी। 2023 के 23 अक्टूबर को दोस्तों धनतेरस था, इतना तबीयत ख़राब था दोस्तों उस दिन ना हम क्या ही बताएं। और रही बात दीपावली की, दीपावली की तो इतना तबीयत ख़राब थी दोस्तों कि हमने खाना भी नहीं बनाया था। इतना दिक्कत से लेट लेट कर बैठ बैठ कर कैसे कैसे करके एक एक पूड़ी, एक एक पूड़ी, दो दो पूड़ी, जितना लोग खाते थे, बेटे और पति जितना खाते थे उतना ही बनाती थी, ज़्यादा नहीं बनाती थी। तो दोस्तों ऐसे करते कराते पूरा अक्टूबर बीत गया। फिर आया वही नवंबर। तब जाके हम नवंबर में, एक नवंबर बीता, दो नवंबर बीता दोस्तों, तीन नवंबर बीता। लेकिन दोस्तों एक बात है, हम एक दिन में नहीं बता पाएंगे अपनी एक कहानी। इस कहानी के मोड़ में दोस्तों बहुत दर्द भी भरे हैं, बहुत हंसी भी है। अगर हम आप सबसे शेयर करेंगे इसके बारे में ना, तो दोस्तों आप लोग सुनेंगे तो खुद बैठ जाएंगे कितना मतलब कितना झेलना पड़ता है जब हम चैनल चालू करते हैं तो। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा झेलना पड़ता है जब हम नया नया चैनल चालू करते हैं, तो वैसे ही झेलना पड़ा। लेकिन हम बराबर इसे दोस्तों बताएंगे, हर एक video में बताएंगे और डेली में video जाएगा। जब तक कि हमारे चैनल के माध्यम से जितनी बातें जुड़ी हैं, जब तक हम आप सबके बीच में शेयर नहीं कर देते हैं, तब तक मैं डेली एक video डालूंगी। हो सकता है बीच में कभी नहीं डाल पाऊँ तो दूसरे दिन ज़रूर पार्ट टू ला लेकर आऊँगी। पार्ट वन आज रहेगा दोस्तों, फिर पार्ट टू, ऐसे ऐसे करके मैं पूरा अपने चैनल से जुड़ी हर कहानी आप सबसे बताऊंगी, क्या क्या हमें झेलना पड़ा था दोस्तों उस समय। बहुत ज़्यादा झेले थे दोस्तों, ऐसे चैनल नहीं खड़ा होता दोस्तों। और आप लोग इतना सपोर्ट करिए, इतना सपोर्ट करिए कि ताकि जो उम्मीद लेकर हम चैनल पे आए थे दोस्तों, जब तक आप सब सपोर्ट नहीं करेंगे तो हम कैसा भी video बनाएं, लेकिन कोई मतलब नहीं निकला दोस्तों। तो आप सबसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, आप लोग मेरे वीडियो को सपोर्ट करिए। देखिए, अगर जहाँ मेरे वीडियो में कुछ गलती नज़र आती है तो आप लोग कमेंट करके बताइए, या फिर जो भी वीडियो, जिस टाइप का वीडियो आप सबको देखना है दोस्तों, आप लोग बताइए, उसी टाइप का हम वीडियो बनाएंगे। ऐसी बात नहीं कि आप जैसे कहेंगे हम वैसे नहीं बनाएंगे, वैसे बनाएंगे। तो दोस्तों, हम अपनी वीडियो यहीं पे बंद करते हैं, फिर इस मुद्दे पे हम बात ले करके दूसरे वीडियो में दोस्तों आएंगे, तो ज़रूर देखिएगा दोस्तों, भागिएगा नहीं छोड़ के हमारा वीडियो। डेली देखिएगा, मेरा डेली एक वीडियो जाएगा और डेली देखिएगा uttarpradesh lok geet चैनल पे। कैसे वो चैनल बनाए थे दोस्तों, क्या क्या झेलना पड़ा उस चैनल में, अकेले खुद झेले हैं दोस्तों, कोई साथ नहीं दिया है। तो यहीं पे मैं अपना ये वीडियो बंद करती हूँ दोस्तों, फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए राम राम जी।